अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel Read to Lead with Yousuf Jalal. I am Yousuf Jalal with the explanation of General Knowledge Test Series test number 58. Basically ये थर्ड पार्ट है uh, जनवरी के इवेलुएशन टेस्ट का। आप कंप्लीट टेस्ट अगर आप अटैम्प्ट कर चुके हैं तो वेल एंड गुड, अगर नहीं तो आप उसे अटैम्प्ट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। और इस 20 मार्क्स के टेस्ट को आप सेपरेट भी अटैम्प्ट कर सकते हैं, इसका लिंक भी गिवन है। और Previous Tests तमाम डाउनलोड करने के लिए, उनके लिंक्स के लिए आप Telegram को join कर सकते हैं। सिंपल आप सर्च करें रीड टू लीड या उसको लिंक से आप join कर सकते हैं जो कि डिस्क्रिप्शन में गिवन है। नेक्स्ट इस पोर्शन में हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं बेसिकली दो पार्ट्स हैं। First 10 question are related to geography and the later 10 question related to mathematics. इसको स्टार्ट करते हैं। पहले ज्योग्राफी का पोर्शन है। फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें identify the world's largest peninsula. सबसे पहले हम पेनिनसुला की डेफिनेशन देखते हैं। पेनिनसुला सिंपल ज्योग्राफिकल टर्म है, a land surrounded by three side of water. जैसे आइलैंड की हम डेफिनेशन करते हैं कि उसके चारों तरफ पानी होता है, जबकि पेनिनसुला में थ्री साइड पे वाटर होता है और एक साइड पे वो लैंड से कनेक्ट होता है। और यहाँ पूछा गया है world's largest peninsula, that is Arabia, या Arabian Peninsula is the largest peninsula of the world. Next question is the Suez Canal connects. First of all तो हम डिस्कस करते हैं स्विस कैनाल को। ये one of the largest man made canal in the world, और ये बेसिकली 1859 से 1869 में इसको कंस्ट्रक्ट किया गया और लेटरली ये इजिप्ट से मेनली ये क्रॉस करती है। और यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया कि ये कनेक्ट किसको करती है, तो basically it is connecting Mediterranean Sea and Red Sea. और अगर इसकी बात करें, इसको याद करने के हवाले से ये मिक्सअप हो जाता है या भूल जाता है क्योंकि इसमें सारे ही ओशन दिए होते हैं, वाटर बॉडीज़ दी होती हैं। इसको जो मैंने याद किया हुआ है क्योंकि मैं स्पेशल एजुकेशन में सर्व कर रहा हूँ, और यहाँ हमारे पास एक टर्म यूज़ होती है M R, simple mentally retard के लिए हम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे एम से मेडिट्रेनियन और आर से रेड सी। इसमें आपको कहीं भी किसी ऑप्शन में एम और आर जो है वो शुरू होने वाले नहीं मिलेंगे। तो simply Suez Canal is related to M R, Mediterranean Sea and Red Sea. Next question is which strait separates India from Sri Lanka. First of all तो हम स्ट्रेट की डेफिनेशन देखते हैं कि ये अगेन एक ज्योग्राफिकल टर्म है uh, जिसको हम डिफाइन करते हैं। A narrow strip of water connecting two larger water bodies और सेपरेटिंग टू लैंड मासेस। तो यहाँ पर जो हमें सवाल दिया गया इंडिया और श्रीलंका को कौन सी स्ट्रेट जो है वो सेपरेट कर रही है, that is Palk Strait.
और इससे नेक्स्ट जो है मलक्का स्ट्रेट की बात करें तो ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रही सी पैक के हवाले से। ये इंडोनेशिया, सिंगापुर और मलेशिया से गुजर रही है और इसका बहुत अहम रोल है ट्रेड के हवाले से। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ जो ईरान के हवाले से बहुत ज़्यादा डिस्कस की जाती है और इसमें वर्ल्ड का जो है फोर्टी परसेंट ऑयल यहाँ से जो है वो एक्सपोर्ट हो रहा है और ऑयल शिप यहाँ से गुजर रही है और बहुत चोक पॉइंट है ये ट्रेड के हवाले से, स्पेशली ऑयल की। Next question is a group or chain of island is called archipelago. Simple ये इजी सा क्वेश्चन है। और यहाँ पर एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि which country is archipelagical country, that is Indonesia, क्योंकि बेसिकली वो आइलैंड पे मुश्तमिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which of the following faction wants to retain British rule in Northern Ireland. तो डिफरेंट मूवमेंट्स दुनिया में चल रही होती हैं, कुछ सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स होती हैं, कुछ जो है वो यूनियन के हवाले से कर रही होती हैं। तो basically Ulster Unionist is working to retain British rule in the Northern Ireland. Next question is Moro Islamic Liberation Front is struggling for independence in. ये क्वेश्चन तीन से चार बार PPSC में आ चुके हैं और इट इज़ इन मिंदनाओ और it is basically located in Philippines. तो फिलिपाइंस में है और यहाँ पर ये Islamic Moro Islamic Liberation Front जो स्ट्रगल कर रहा है इंडिपेंडेंस के हवाले से। Next one is Pakistan highest mountain पे K2 is located in. तो ये simple one of the easiest question, K2 है तो काराकोरम में ये लोकेटेड है। और यहाँ पर जो बाकी रेंजेस हैं इनकी बात करें तो हिमालय रेंज में डेफिनेटली माउंट एवरेस्ट है, हिंदू कुश में तिरचमीर है। और इसको जो निमोनिक्स मैंने याद किया हुआ है तिरचमीर के हवाले से कि बेसिकली जो अगर हम नवाब सिराजुद्दौला की लड़ाई देखें तो उसमें मीर जाफ़र और मीर सादिक का नाम आता है। और यहाँ पर जो हिंदू कुश है, जो हिंदुओं का रोल है इंडिपेंडेंस मूवमेंट में, वो भी कुछ मिलता जुलता रहा। तो उस हवाले से जो है वो हिंदूज़ को वो मीर से कनेक्ट करके कि वो गद्दारी के ज़ुमरे में और तिरच मीर, इस तरह से मैंने इसको याद किया हुआ है। And the last one is Suleman range और तख्त सुलेमान जो इसकी हाईएस्ट पीक है। Next question is Mississippi is the name of the river which is found in US America. और ये नॉर्थ अमेरिका का जो है वो सेकंड लार्जेस्ट रिवर है जो रिवर मिसिसिपी है। और अगर हम फर्स्ट की बात करें जो नॉर्थ अमेरिका का है, that is Missouri river, वो सबसे फर्स्ट पे है नॉर्थ अमेरिका में। और ये मिसिसिपी जो है ये सेकंड, और मिसिसिपी पे नाम पे एक स्टेट भी है यूएसए में। Next one, which of the following country is known as the island of cloves. और ये है Zanzibar और basically it is located in Tanzania. और ये जो इसमें क्लोव्स हैं ये लॉन्ग बेसिकली है, तो वहाँ पे लॉन्ग को काश्त किया जाता है, उसको आइलैंड ऑफ क्लोव्स या लॉन्ग का जो है वो जजीरा कहा जाता है। Next question is how many countries are there landlocked in the world. तो लैंडलॉक कंट्री की सिंपल जो डेफिनेशन है, a country which has no coastal access, जिसके पास कोई समंदर ना लगता हो और उसको वो जो बॉर्डर्स हों वो सारे जो है लैंड बॉर्डर से घिरा हुआ हो। तो जैसे हमारा जो नेबरिंग कंट्रीज़ में अफ़गानिस्तान है या इंडिया के साथ नेपाल है, ये सारे लैंड लॉक कंट्रीज़ हैं। तो यहाँ पे बेसिकली वर्ल्ड के पूछे गए तो there are 44 landlocked countries in the world. Next जो पोर्शन है हमारा वो मैथमेटिक्स के हवाले से है और मैथमेटिक्स के हवाले से जो नोट्स हैं जो PPSC के पास्ट पेपर्स के जो हैं वो कंप्लीट सॉल्व किए हुए वो टेली मैथमेटिक्स के पोर्शन का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, 1 metric ton is equal to 1000 KG। ये सिंपल सा यूनिट पूछा गया है, 1000 किलोग्राम के बराबर है। Next question is the least number which when divided by 4, 6, 8, 12 and 16 leaves a remainder of 2 in each case is. तो यहाँ पर सिंपल हम इसको चेक कर सकते हैं कि हम जिससे भी तकसीम करें जो हमें नंबर गिवन है यहाँ पर और हमें दो जो है वो रिमाइंडर मिलना चाहिए। तो सिंपली अगर फर्स्ट को चेक करें 100 को तो 4 से ये डिवाइड होता है और सिंपली ये क्रॉस हो गया, ये इसमें नहीं हो सकता। नेक्स्ट अगर 225 को देखें तो ये भी इसमें एक बचेगा तो ये भी नहीं हो सकता। और 176 को देखें तो ये 16 पे डिवाइड हो रहा है, 16 को अगर 11 से मल्टीप्लाई करें, 10 से करें तो 160 और फिर 176 होगा, तो ये भी नहीं होगा। आप 98 को चेक कर सकते हैं, अगर 4 से तकसीम करें तो 96, दो इसमें जो है वो बाकी बचेगा। सिक्स के करें, सिक्स से करेंगे तो अगेन 96, अगेन 2 होगा, 8 से सेम केस और 12 से भी सेम केस और 16 से भी सेम केस, और हमारे पास ऑल केसेस में जो है वो 2 ही रिमाइंडर बचेगा। Next one question is Salam bought a pair of shoes of RS 300 and sold RS 450, तो प्रॉफिट उसने कितना गेन किया? तो आप यहीं से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो उसने प्रॉफिट गेन किया है वो 150 है, that is half of the 300, इसका ये हाफ है, तो सिंपली उसने 50% जो है वो प्रॉफिट गेन किया है। मैथ के हवाले से इंशाल्लाह जल्द अलग एक सीरीज़ स्टार्ट करेंगे जिसमें तमाम जो है वो सवाल कम्प्लीटली सॉल्व किए जाएंगे, मेथड से भी और ट्रिक से भी। Next one is जो है ये एक बहुत फेमस क्वेश्चन रहा है कि उसमें हेड्स एंड लेग्स दिए जाते हैं। जो मैथमेटिक्स जानते हैं वो तो सिंपली इसको अलजबरा से कर सकते हैं, इसकी डेफिनेशन सिंपली बनेगी। अगर हेड्स की बात करें एक्स और वाई इक्वल टू 48, और अगर एक्स हम जो है वो चिकन्स लेते हैं तो टू एक्स टू लेग्स हो जाएंगी और फोर वाई रैबिट्स और वन थर्टी फोर। तो इस इक्वेशन से सॉल्व करके उसको निकाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम बेसिकली ट्रिक से देखते हैं। अगर इस तरह का क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, इसके अलावा कोई भी हो, तो सिंपल ट्रिक आपके पास ये है कि आप सिंपली जो आपको हेड्स दिए गए हैं इनको टू से मल्टीप्लाई कर दें, आंसर will be 96, और जो भी आपका आंसर आए, जो आपको लेग्स गिवन है उसमें से इसको माइनस कर दें and the answer will be 38। और इसको जैसे ही टू से डिवाइड करेंगे तो आपके पास फोर लेग वाले एनिमल आपके पास आ जाएंगे। यहाँ पे रैबिट्स पूछे गए हैं तो आंसर will be 19। अगर यहाँ पर जो है वो चिकन का पूछा जाता तो हम 48 में से 19 को माइनस करते तो 29 यहाँ पर चिकन है और 19 जो है यहाँ पर रैबिट्स हैं। Next question is Mister and Missus Sajid have seven daughters, each daughter has one brother, तो it means इनका एक ही भाई है, सात हर बहन का एक भाई है, मतलब उनका एक ही भाई है। तो सेवन प्लस वन एट और दो उनके पेरेंट्स, तो टोटल टेन मेंबर्स जो हैं उनकी फैमिली में मौजूद हैं। नेक्स्ट अलजबरा की एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है, तो ये सिंपल यहाँ पर आपको गिवन है, तो आप three x is is equal to twenty minus eight, answer will be three x is equal to twelve, और अगर आप थ्री से डिवाइड करेंगे दोनों साइड से then answer will be four. और इनको जो है आप सिंपल जो है आप इसको वेरीफाई भी कर सकते हैं। यहाँ पर x की वैल्यू पुट करें और यहाँ पे जब जैसे ही आप फोर पुट करेंगे तो ये ट्वेल्व हो जाएगा, twelve plus eight equal to twenty, twenty equal to twenty. तो यहाँ पर सारी आप वैल्यूज़ पुट करके भी चेक कर सकते हैं। जैसे अगर इसमें कोई और वैल्यू पुट करें तो अगर वन पुट करते हैं तो three plus eight eleven, eleven twenty के बराबर है, it will be wrong. Two से चेक करें, थ्री से, तो आपको दोनों मेथड से आप इसको कर सकते हैं। नेक्स्ट वन सीरीज़ कंप्लीट करनी है, तो सीरीज़ में हम इसकी सीक्वेंस देखते हैं। तो यहाँ पर देखें फोर के बाद सिक्स है, टू का डिफरेंस है एंड then twelve, जो सिक्स का डबल हो गया है। फिर ट्वेल्व एंड फोर्टीन, टू का डिफरेंस है एंड फोर्टीन डबल होके ट्वेंटी एट हो गया है। अब अगेन टू का डिफरेंस है थर्टी, तो next fine definitely will be sixty.
Uh, next question is a man bought 27 apples, 2 of 9 of them are bad, how many are good? तो आप सिंपली जो है वो बैड को ही जो है वो कर लें, 27 मल्टीप्लाइड बाय 2 ओवर 9, तो यहाँ पर 3 आ जाएगा। तो 6 एप्पल जो हैं ये ख़राब हैं, बैड हैं, और टोटल 27 है। हम, हमसे गुड पूछे गए हैं तो डेफिनेटली हम 27 में से 6 को माइनस करेंगे and the answer will be 21। Next question is Akbar sold his gun, old gun of R S nine hundred which he was bought for R S twenty five hundred, what is his loss? अगर लॉस यहाँ पे फाइंड करना है तो सबसे पहले डिफरेंस देखें। 2500 रुपये की उसने ख़रीदी है और 900 की बेच दी है, तो सिंपल डिफरेंस जो है वो 1600 का आ रहा है उसका। इट मीन्स एक काफ़ी बड़ा लॉस उसे हुआ है। तो ये 20% तो किसी सूरत नहीं हो सकता, क्योंकि अगर 1250 करें तो 50% होता है, ये यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा। 46 विल बी कैंसिल, 55 बहुत करीब है, and definitely 64 will be the answer. इसके अलावा जो है आप इसको मेथड से भी सॉल्व कर सकते हैं कि इसे जो लॉस हुआ है या इसने जो सेल की है, तो उसमें सिंपल आपका फार्मूला होता है X percent of Y is equal to Z. तो कितने परसेंट उसे लॉस आया है ये आपके पास अननाउन है। वाई जो है कंप्लीट अमाउंट 2500 है, लॉस लिखेंगे तो यहाँ पे 1600 लिखेंगे, और अगर 900 लिखेंगे तो ये इसकी सेलिंग प्राइस होगी, और आप इसको इससे भी सॉल्व कर सकते हैं। And the last question is a sequence, और ये बहुत कंफ्यूजिंग सीक्वेंस है और बहुत ईजी सा है। बेसिकली इसमें कोई ट्रिक नहीं है। अ, ये मंथ के स्टार्टिंग अल्फ़ाबेट्स हैं, जनवरी, फरवरी, March, April, May, and definitely it will be the June. यहाँ तक अगर आपके क्वेश्चन हो या इसको इम्प्रूवमेंट के हवाले से कोई सजेशंस हो तो आप इसको दे सकते हैं। Thank you, best of luck.